Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे rulers and religious tradition के बारे में। Rulers and religious tradition में भी हम पढ़ेंगे The Jagannatha Cult के बारे में। अब देखो यहाँ पे पिछले वीडियो में मैंने आपको लैंग्वेज के पर्सपेक्टिव से बताया कि किस तरह से लैंग्वेज जो है एक इंपॉर्टेंट रोल पे करती है किसी भी एरिया के रीजनल कल्चर को शो करने में। अब यहाँ पे टंग ट्विस्टर आ गए क्या कि rulers, रिलीजन और religious tradition, sorry regional tradition, ठीक है। तो अब देखना समझना कि धर्म जो होता है, रिलीजन जो होता है, तो रिलीजन भी किसी एक एरिया के किसी एक रीजन के कल्चर को शो करता है। तो उस, उसे समझने के लिए हमारे पास एग्जाम्पल क्या है, Jagannatha Cult. अब Jagannatha Cult क्या है वो समझा देता हूं मैं। तो आपने सुना होगा ना, रथ यात्रा निकलती है जगन्नाथपुरी की, ठीक है। जगन्नाथपुरी की रथ यात्रा निकलती है जहां पे, जहां पे तीन डेटी है। कौन कौन से हैं? तो तीन डेटी समझना, कृष्ण भगवान की मूर्ति होती है, अभी आगे और बताऊंगा इनमें इंटरेस्टिंग चीज है। कृष्ण भगवान की मूर्ति होती है, बलदेव जो है उनके भाई है उनकी मूर्ति होती है, और राधा जी की नहीं, उनकी बहन की, सुभद्रा की। तो मतलब भाई बहन वाला मंदिर है ये, ठीक है। अब ये जो है तो आपको बता देता है कि ये इस तरह का जो Religious Tradition है वो एक स्पेसिफिक एरिया में है, और जब ये अलग है दूसरे एरिया से तो ये वहां के रीजन को, वहां के रीजनल कल्चर को शो करता है, ठीक है। तो अब हम वैसे ही क्या करने वाले हैं कि Religious Traditions के पर्सपेक्टिव से रीजनल कल्चर्स को समझने की कोशिश करेंगे। शब्द अच्छे से सुनते सुनना, कंफ्यूज मत होना, ठीक है। मैं खुद कंफ्यूज हो सकता हूं यहाँ पे, टंग ट्विस्ट हो सकती है, तो उस चीज को भी समझना। अच्छा एक और चीज सुनो इंपॉर्टेंट, ये जो पूरा Chapter है ना, ये पूरा Chapter आपके आर्ट एंड कल्चर वाले पर्सपेक्टिव से। क्लास सेवंथ वाले बच्चे सोच रहे होंगे सर आर्ट कल्चर क्या है, हमें तो पता ही नहीं है। आप ज्यादा मत सोचो, जो कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, आर्ट एंड कल्चर वाले पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट Chapter है, उस चीज पे विशेष ध्यान रखना। मैं आपको एक लाइन ड्रॉ कर दूंगा, उसके उस जैसे रस्सी डाल दी ना तो पकड़ पकड़ के आगे आ जाते हो आप, तो वैसे ही क्या करना है आपको कि आजू बाजू फैक्ट्स इकट्ठे करते रहना है, बाकी आपको एक थीम समझ में आएगी। तो इससे अगर अब हम यहाँ पे देखें कि रिलीजन कैसे किसी भी जगह के, अ, रीजनल कल्चर को इन्फ्लुएंस करता है, तो regional culture grow around religious tradition. How? तो अब इस चीज को समझो, यहां पे आपको क्या देखने को मिलता है, cult of Jagannath at Puri Odisha, ठीक है। जगन्नाथ मतलब क्या है, जो जगत के नाथ हो। जगत के नाथ मतलब क्या है कि जगत यानी पूरा विश्व, और नाथ मतलब हम बोलते हैं ना लॉर्ड है, भगवान है, तो वो उस तरह से नाथ के लिए यूज किया गया है यहाँ पे। तो यहाँ का जो रीजनल कल्चर है, यहाँ के जो रीजनल एम्पायर रही है, ठीक है, जो rulers रहे हैं, उन लोगों ने एक स्पेसिफिक Religious Tradition को प्रमोट किया है जो आज उस रीजन की पहचान बन गया है। जैसे मैंने बताया कि आपकी कॉलोनी में कोई कचौड़ी वाला है तो कचौड़ी वाला आपकी कॉलोनी का क्या बन गया, सिंबल बन गया है ना कि अरे अच्छा आप उस कॉलोनी में रहते हो जहां वो कचौड़ी वाला है, ठीक है। तो उसी तरह से क्या है, यहां पे आपको यह चीज समझना है कि Jagannatha Cult जो है, ठीक है, ये जो रिलीजियस कल्ट रहा, जैसे हिंदुइज्म में ही जगन्नाथ भगवान की पूजा की जा रही है, लेकिन वो स्पेसिफिकली ओडिशा में पुरी में की जा रही है, तो इस कारण से क्या है कि यहां का जो रीजन है वो इस Religious Tradition के कारण जाने जाने लगा, ठीक है, इसे हम इस कारण से जानते हैं। तो To date the local tribal people make the wooden image of deity which suggests that the deity was originally a local god, समझना, who was later identified with Vishnu. अब क्या होता है तो आपको ये समझ में आएगा, आपने पिछला Chapter पढ़ा था भक्ति ट्रेडिशन वाला, तो भक्ति ट्रेडिशन वाले Chapter में आपने क्या सीखा क्या समझा मुझे बताओ। आपको इतनी चीज क्लियर हो गई थी ना, भक्ति ट्रेडिशन में लोग अपने पर्सनल गॉड, गॉड अपनी पर्सनल डीटी से क्या करते थे, डिवोशन रखते थे कि मेरा एक ये भगवान है और मेरी लगन उनसे लगी हुई है उस तरह से, ठीक है। अब वो चीज जो थी तो उस चीज में आपने देखा होगा कि अलग-अलग रीजन में अलग-अलग तरह के भक्ति कल्ट इमर्ज हुए। साउथ इंडिया में जैसे शंकराचार्य वगैरह के बारे में हमने पढ़ा, ठीक है। फिर आप जैसे बसवन्ना के बारे में देखोगे तो कोई शैवाइट है, ठीक है, कोई वैष्णव, मतलब ये सारी चीजें हुई हैं। फिर उसके बाद में अगर आगे और समझोगे तो उन्होंने अपनी टीचिंग्स दी और उस हिसाब से क्या होता है कि उन्होंने अपने भगवान बनाए, अपने भगवान को, अपने भगवान की तरफ डिवोट हो गए पूरी तरह से, और उन्होंने अपने सैल्वेशन का रास्ता खुद ढूंढ लिया। तो वैसे क्या है कि यहाँ के जो लोकल ट्राइबल पीपल थे तो उन्होंने यहाँ के जो लोकल गॉड थे वो अपनी लोकल गॉड्स के लिए क्या करते थे, एक वुडन इमेज बनाया करते थे और उन्हें पूछते थे, सारी चीजें करते थे। और बाद में फिर उसी डेटी को उन्होंने किससे रिलेट करा, they identified the local deity with Vishnu, ठीक है। जगन्नाथपुरी में जैसे अब जो स्टैच्यूज बनाई जा रही है, जो डेटी की मूर्तियां बनाई जा रही है, हाँ एक चीज और, जैसे हमें वुडन इमेज कहा है तो आप आर्ट एंड कल्चर से ऐसे जोड़ो कि वुडन इमेज कहा है मतलब क्या है कि आप देखो कंट्री के दूसरे पार्ट्स में क्या हो रहा है, स्टोन में इनकाव की जा रही है, स्टोन से बनाई जा रही है। यहाँ पे क्या हो रहा है, लकड़ी की मूर्तियां बन रही है। आया ना समझ में? तो यहाँ का कल्चर डिस्टिंक्टिव हो गया, वो यहाँ के रीजन के कल्चर को क्या कर रहा है, एक्सप्रेस कर रहा है। यहाँ के Religious Tradition जो जिस तरह से वो मूर्तियां बना रहे हैं वो यहाँ के रीजनल कल्चर को एक्सप्रेस करता है। आया ना समझ में? ऐसे रिलेट करते चलना। तो फिर क्या हो गया, ये आपको समझ में आया, local god who was later identified with Vishnu, तो विष्णु का इनकारनेशन माना गया, ठीक। अब क्या है, अब ये Religious Tradition वाला पार्ट तो आपको समझ में आ गया, सर ये rulers का क्या रोल है यहाँ पे? तो अब देखो एक चीज मैं समझाता हूं आपको सिंपल से कि मान लो कंट्री में कोई एक पॉलिटिकल एक मुद्दा चल रहा है, ठीक है, वो कुछ भी हो सकता है मुद्दा। अब उसमें अगर पॉलिटिकल लीडर्स नहीं बोलेंगे तो पॉलिटिकल लीडर्स को कौन पूछने वाला है, हाईलाइट में तो रहना पड़ेगा ना। अब जब समझ में आ रहा है कि यहाँ के Religious Traditions जो हैं वो यहाँ के रीजनल कल्चर को इन्फ्लुएंस कर रहे हैं, तो ये जो rulers है ना, ये rulers भी उस Religious Tradition में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। आर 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 में कंफ्यूज तो नहीं हुए, ठीक है। तो यहाँ के Religious Traditions में rulers कैसे कंट्रीब्यूट करेंगे, तो जैसे आप देखोगे ट्वेल्थ सेंचुरी में यहाँ पे गंगा डायनेस्टी थी, ठीक, डायनेस्टी ध्यान रखना, गंगा डायनेस्टी। तो गंगा डायनेस्टी के जैसे जो rulers आए, अनंतवर्मन, ठीक है, Anantavarman decided to erect a temple for Purushottama Jagannath, ठीक है। तो जगन्नाथ भगवान के लिए उन्होंने टेम्पल इरेक्ट करने का, टेम्पल बनवाने का निर्णय लिया ट्वेल्थ सेंचुरी में, ठीक है। तो मिडिवल टाइम पीरियड में ही पढ़ रहे हैं, तो जैसे आप अगर देखोगे तो नाइट व्यू है जगन्नाथपुरी का जो मंदिर है, तो ये जगन्नाथपुरी का मंदिर आपको देखने को मिल जाएगा। फिर उनके बाद में और जो rulers आए, तो इन 1230 किंग Anga Bhima three, Anga Bhima three decided, sorry dictated his kingdom to deity and proclaimed himself as the deputy of the god. तो अब अंगा भीमा ने क्या बोल दिया कि uh, मेरा पूरा का पूरा साम्राज्य जो भगवान के लिए समर्पित है, लेकिन भगवान के बाद मैं हूं। तो अब इससे देखो फायदा मिलने वाला, अब इस चीज को समझ के चलना अच्छे से। rulers जो हैं तो rulers क्या कर रहे हैं, Religious Traditions के थ्रू लेजिटिमेसी गेन करने की कोशिश करते हैं। मतलब अब आपका जो पूरा रीजन है वो इस Religious Tradition के नाम से जाना जा रहा है, मतलब इन, इन धार्मिक आ, कह सकते हैं प्रथाओं के कारण जाना जा रहा है। तो वहां पे आप अगर उन धार्मिक प्रथाओं को सपोर्ट करोगे, उन Religious Traditions को सपोर्ट करोगे, तो rulers की लेजिटिमेसी बनने वाली है नहीं बनने वाली। लेजिटिमेसी मतलब क्या है, rulers की वैल्यू बढ़ने वाली है कि नहीं बढ़ने वाली है, ठीक है, बढ़ेगी ही, क्योंकि अब क्या है, लोग भी खुश होंगे कि हमारा राजा अच्छा है, जो हमारे आ, हमारे रीजन में जिस चीज की चर्चा सबसे ज्यादा है, जिस धर्म के कारण हम जाने जाते हैं, हमारा राजा उस धर्म की बात करता है, ठीक है। तो ये वही सीधा सा कंसेप्ट है। तो यहां पे आपको देखने को मिलेगा कि rulers ने भी Religious Traditions का इस्तेमाल किया अपने रीजनल कल्चर को, अपनी रीजनल डोमिनेशन को स्टैब्लिश करने के लिए, ठीक है। आगे देखो जरा, तो यहां पे वही बताया गया है कि जैसे पुरुषोत्तम जगन्नाथपुरी हो गई है, अंगा भीमा थ्री जो है, तो ये आपको इंस्क्रिप्शन में उनका एक इमेज देखने को मिल जाएगा, अंगा भीमा थ्री ट्वेल्व थर्टी, थर्टी के टाइम पीरियड की बात है। तो अब क्यों करते थे सारे rulers जो थे वो इन Religious Traditions को क्यों प्रमोट करते थे? तो सिंपल सी चीज है, जैसे जैसे क्या होता है टेम्पल और रिलीजियस कल्ट का स्टैब्लिशमेंट होते चले गया, टेम्पल और रिलीजियस कल्ट जो है तो उन्हीं से वहां का रीजन जाने जाने लगा, ठीक है। मतलब लोग क्यों जानते थे, आप जगन्नाथपुरी को क्यों जानते हो, रथ यात्रा होती है इस कारण से। तो वहां का धर्म जो है, वहां का मंदिर जो है, वहां का Religious Tradition जो है, वो उस, उसे एक रीजनल कल्चर प्रोवाइड करता है। तो इसके चलते क्या होता है कि rulers भी सपोर्ट कर रहे हैं और टेम्पल्स की क्या हो गई थी, temples gain importance as a centre of pilgrimage. अब जब पिलग्रिमेज सेंटर, अभी आप आगे चैप्टर पढ़ के आओ, बाकी कहानी वही है। देखो History में सबसे मजेदार चीज बताता हूं बच्चों में, History में क्या होता है, नाम बदल जाएंगे, टाइम बदल जाएगा, लोग बदल जाएंगे, लेकिन जो पैटर्न रहता है ना, वो पैटर्न हमेशा एक जैसा चलता है। तो पैटर्न यहां पे यही हो रहा है। आपने देखा होगा कि हर जगह जहां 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 टेम्पल्स की क्या होती है, सिग्निफिकेंस बढ़ती है, पिलग्रिमेज सेंटर बन जाते हैं, लोग आते हैं, तो उस पर लोगों की नजर हो जाती है फिर उस एरिया में, ठीक है, उस, उस जगह पे लोगों की नजर हो जाती है। जैसे साउथ इंडिया में हमने गंगईकोंडा, चोलापुरम, ये सारे रीजन पढ़े थे आगे चैप्टर्स में, तो अब तब आपको क्या समझ में आया था कि टेम्पल्स की सिग्निफिकेंस बढ़ी तो लोग क्या करने लगेंगे, राजा हो जाए चाहे जो दूसरे फॉरेन अटैकर्स हो गए, जैसे सोमनाथ टेम्पल के बारे में आपने पढ़ा था कि सभी rulers की, अटैकर्स की, लोकल पीपल की भी नजर वहां पे पड़ जाएगी। तो उसी तरह से क्या है कि टेम्पल की इंपॉर्टेंस बढ़ती चली गई है, तो इसे क्या देखा जाने लगा, इसे देखा जाने लगा as a authority of social and political matter, ठीक है। तो अगर आप टेम्पल और टेम्पल अथॉरिटीज जो है, टेम्पल के आजू बाजू की एरिया जो है, टेम्पल वाला रीजन जो है वो आपके पास है, तो आपकी अथॉरिटी भी बहुत ज्यादा हो जाएगी। ऐसा रहता है ना कि मान लो क्या है कि एक बहुत अच्छा घोड़ा है, समझना, तो वो बहुत अच्छा घोड़ा किसी के पास नहीं सोसाइटी में, सिर्फ आपके पास है, तो वो घोड़ा आप आपके पास क्यों रखना चाहेंगे, ताकि लोग उस घोड़े के कारण आपकी प्रशंसा करें, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप ही घोड़े बन गए हो, लेकिन क्या है उस घोड़े के कारण वो आपके पास है, आपकी अथॉरिटी में है, तो आपकी भी इंफ्लुएंस जैसे बढ़ जाएगी। एक एग्जाम्पल दिया मैंने। तो उसी तरह से क्या है कि जैसे जैसे इन रिलीजियस ट्रेडिशंस की, रिलीजियस सेंटर्स की, टेम्पल्स की वैल्यू बढ़ते चले गई तो सारे rulers वगैरह भी बहुत ज्यादा सपोर्ट करने लगे। ठीक है, वही पॉइंट यहाँ पे बताया गया है जो मैं आपसे स्टार्टिंग में बता रहा था कि क्यों कर रहे थे ऐसा, वाई, तो वाई का आंसर ही आपको मिल गया। और इसका इंपैक्ट क्या हुआ, देखो आज गंगा डायनेस्टी के जो rulers थे, ठीक है, अनंतवर्मन वगैरह, वो इस चीज को सपोर्ट कर रहे थे। अब कल को क्या होगा, तो all those who conquered Odisha, तो बाद में जिन्होंने ओडिशा पे हमला भी किया ना, कौन कौन, जैसे मुगल्स हो गए, मराठास हो गए, इंग्लिश हो गए, इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी वाले, attempted to gain control over the temple. तो सभी लोगों ने जिन जिन ने हमला किया उन्होंने भी यही देखा, जैसे गंगा डायनेस्टी के rulers देख रहे थे उन्होंने भी यही देखा कि यार ओडिशा में कुछ करे ना करे, टेम्पल पे पहले कब्जा कर लो, टेम्पल को अपने अंडर में पहले ले आओ। क्यों? क्योंकि टेम्पल ही तो सिग्निफिकेंट प्लेस है वहां पे, ठीक है, टेम्पल ही वहां के रीजनल कल्चर को एक्सप्रेस करता है। समझ में आ रहा है ना, वही चीज रहती है। तो they felt that this would make their rule acceptable to the local people. उन्हें ऐसा लगता था कि जब लोकल पीपल जो है टेम्पल को सब कुछ मानते हैं और टेम्पल जब हमारे पास होगा तो लोकल पीपल हमें भी सब कुछ मानने लगेंगे। ये आइडिया रहता था सारे rulers का Religious Traditions को लेकर। ये हमने Jagannatha Cult के एग्जाम्पल से सारा सब कुछ समझाया। आशा करता हूं कि आपको कंसेप्ट क्लियर हुए, किसी प्रकार का डाउट नहीं है। ठीक है, मजेदार चैप्टर देखो, आर्ट एंड कल्चर के पर्सपेक्टिव से आपको बहुत सारी चीजें जानने को मिलेगी, समझने को मिलेगी रीजनल लेवल पे। तो आपने दो चीजें देख चुके हो कि किस तरह से लैंग्वेज रीजनल कल्चर को इन्फ्लुएंस करती है, Religious Tradition जो है वो रीजनल कल्चर को इन्फ्लुएंस करते हैं। ऐसे ही आगे और हम सब्सिक्वेंटली एक एक टॉपिक पढ़ते जाएंगे। अब हम नेक्स्ट वीडियो में Rajput and the feeling of heroism जो है, जो उनका, उनका कल्चर जो हीरोइज्म को एक्सप्लेन करता है, ठीक है, उसे हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं। Magnet Brains पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में इसी तरह से वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में Available है। और सबसे मजेदार बात क्या है पता है, ये सारे video lectures free of cost Available है। जी हाँ, आप अपने जूनियर्स और सीनियर्स को Magnet Brains के बारे में जरूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.